नमस्टे, पिक्चर रिकैप्स में आपका स्वागत है. आज मैं वन पीस नामक एक एक्षन, एडविंचर, कॉमेडी फिल्म के बारे में बताऊंगा. बिगाडने वाले आगे, सावधान रहें और ध्यान रखें. लफी को अपना बचपन याद आने लगता है, और वह कैसे कहता रहता था कि वह एक समुदरी डाकू बनेगा. लेकिन गारप उसके साथ दुर्व्यवहार करता था, और उसे डाटता था, और कहता था कि उसे नौसैनिक बनना होगा. गारप तोप के गोले दागता रहता है, और लफी जवाबी हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन वह प्रयोग करने में विफर रहता है. तो गारप उन्हें आत्मस्मर्पन करने के लिए कहता है और जब लफी मना कर देता है तो गारप अपने हाथों से एक तोक का गोला फेंकता है केवल लफी अपनी शक्तियों से उसे बिचलित कर देता है इससे समुदरी जहास का पाल नश्ट हो जाता है और कोबी हेलमेपो को से पहले ही उसे दूर धकेल देता है यह गोईन मैरी को कोहरे में नौकायन करके भागने की अनुमती देता है कुछ समय बाद गारप ने समुदरी डाकू ड्रैकुला को बुलाया जो लड़ाई के बीच में है गारप ने लफी का शिकार करने के लिए ड्रैकुले को काम पर और ड्रैकुले ने अपने दुश्मनों को हराते हुए स्विकार कर लिया और जहाज को आधा काट दिया दुश्मन नेता ड्रैकुला को गोली मारने की कोशिश करता है लेकिन वह अपनी तलवार से प्रक्षेप्य को काट देता है और तुरंत उसे मार डालता है गारप की ब ये वे उन्हें उपयोगी सहयोगियों के रूप में अपने पास रखते हैं, सरदार गंदा करते हैं, नौसैनिकों के लिए गुप गुरूप से कार्य किये जाते हैं और बदले में उनके अवैद कार्यों को नजरंदाच कर दिया जाता है। कोर्बी इन अजीब नैतिकताओं के खिलाफ है और इस बारे में गारप से बात करने जाता है, लेकिन गारप बस उसे बताता है कि दुनिया अनुचित है और कोर्बी को इसके साथ रहना सीखना चाहिए। इस बीच लफी को भोजन की गंधाती है और वह नामी को उस दिशा में जाने के लिए कहता है और अंता खोज लेता है। जो लफी को प्रभावित करता है। सैंजी समूव का ओरडर लेता है और जल्द ही वे बड़ी मात्रा में खाना खा रहे हैं। लेकिन लफी बिल का भुगतान करने में असमर्थ है इसलिए जेफ ने उसे अपना कर्स चुकाने के लिए एक साल के लिए नौकर के रूप में काम करने का आदेश दिया। लफी बरतंद होने के लिए रसोई में जाती है और सैंजी के पकवान का स्वात चकती है। इस बीच नामे अच्छे दल की भूमिका निभाते निभाते ठक गई है और इसके लिए वह एक नाविक के साथ एक सौधा करती है। अकेला छोड़ दो। बाद में सैंजी के ब्रेक के दोरान लफी ने उसे बताया कि उसे उसकी डिश बहुत पसंद है और उसने उसके सपने के बारे में पूछा। अस्विकार नहीं करेगा क्योंकि वह आदमी ऐसा नहीं कर सकता। वेतन लफी फिर से प्रभावित हो जाता है और सैंजी को अपने दल में शामिल होने के लिए आमंतरित करता है लेकिन वह उसे अस्विकार कर देता है क्योंकि वह जीफ कारिनी है। जल्द ही ड्रैकुले भ गोर में द्वंद वयुद्ध के लिए चुनोती दी। इस बीच रसोई में लफी जेफ को बुलाता है क्योंकि वह सैंजी को उसका सपना नहीं देखने देगा और उसे बताता है कि सैंजी ने खोए हुए आदमी को खाना खिलाया है जो जेफ को प्रभावित करता है। अग कमजोर है और केवल एक छोटे खंजर से लड़ना शुरू कर देता है जिससे उसके सभी हमले रुक जाते हैं। हाला कि वह जोरो की द्रेड इच्छा शक्ती से प्रभावित होता है और अपनी असली तलवार निकाल लेता है। जोरो को कुछ ही सेकंड में हरा देता है और उ देफ स्वेच्छा से अपने खाना पकाने के कौशल का उपियोग करके घाव का इलाज करता है। इस बीच द्रैकुले गारप से मिलता है और उससे कहता है कि उसने लफी को याद दिलाने से पहले उसे जाने दिया। जो नियंतरण में है जिसे कोबी ने सुन लिया है। द् उसके दल ने उस जहास पर हमला किया था जहां युवा सांजी था। रसोईे के रूप में काम कर रहा था। जीफ ने रसोई में प्रवेश किया और सैंजी ने उसे भोजन चूने से रोकने की कोशिश की लेकिन उसी समय एक बड़ी लहर ने जहास को डुबो दिया। कुछ के को चटान के दूसरी और भेजने से पहले एक बैग सैंजी को दिया और बड़ा बैग अपने पास रख लिया। जैसे जैसे दिन बीतने लगे सांजी ने भोजन की उचित मात्रा बढ़ानी शुरू कर दी अंत्ह उसे सडी हुई रोटी खानी पड़ी। पचीसवे दिन स जहाज देखा और उस पर चिलाया लेकिन तूफान के कारण उसकी बात नहीं सुनी गई। एक दिन सतर साल की उम्र में सैंजी भूख से ठक गए और दूसरा बैग लेने गए तो उन्हें पता चला कि वह खजाने से भरा था। जेफ ने उसे बचाने के लिए उससे जूठ बोला और इस पूरे समय वह उसका पैर खाकर खुद को जीवित रखता रहा। बाद में 85 वे दिन दोनों को बचा लिया गया। कुछ समय बाद अरलोंग और उसके गुर्गे रिस्तरा में पहुँचे। वे बिना अनुमती के घुस आते हैं और पूछने से पहले ही लोगो को उनकी सीटों से धक्का दे देते हैं। लफी जिसे नामी ने सुन लिया। जबकि जीव उन्हें भोजन से विचलित करने की कोशिश करता है। नामी लफी को चेताबनी देने के लिए दोड़ता है लेकिन वह मना कर देता है। जीव को उसकी मदद के लिए धन्यवाद द बेने के लिए रेस्तरा की रक्षा करना चाहते हुए जाने के लिए, फिर लफी अरलोंग से भिरने जाता है, जो बताता है कि उसके बैग में बग्गी का सिर है, यह पता चला है कि बग्गी ने लफी की टोपी के अंदर एक कान छोड़ दिया था, इसलिए वे इस समय उन पर जासूसी कर रहे थे, अरलोंग नक्षा मांगता है और लफी उसे इसके लिए लड़ने के लिए कहता है, लेकिन जीफ हस्तक्षिप करता है, अरलोंग को गोली मारने की कोशिश कर रहा हूँ, गोली कुछ नहीं करती और जीफ को गुर्गों ने नीचे गिरा दिया, उने शरीर को इतना मजबूत बनाता है कि लफी के घूसे कुछ भी नहीं करते हैं, लफी को बाहर फैंकने के बाद अरलोंग ने उसे पीटना शुरू कर दिया, लेकिन इससे पहले कि वह उसे मार पाता, नामी प्रकट होता है, वह बताती है कि वह अरलोंग के लिए हमेशा से काम करती रही है, यह उसके कंधे पर बने टैटू से साबित होता है, और वह अरलोंग को बताती है कि उसके पास नक्षा है, नामी के साथ जाने से पहले अरलोंग ने लफी को समुदर में फैंक दिया, लेकिन सौभाग्य से सैंजी ने लफी को बचा लिया, दूबने से सैंजी रिस्तरा में वापस जाता है, जहां वह जेफ के साथ बहस करता है, जो चाहता है कि वह अपने सपने को पूरा करने के लिए नौकरी छोड़ दे। बग्गी का सिर ले लिया है और वह मार्क दर्शन करने के लिए सहमत हो गया है, उन्हें अरलोंग के मुख्याले में ले जाया गया क्योंकि इस तरह वह अपने शरीर के साथ फिर से जुड़ सकता है, जब भी बग्गी बहुत परेशान हो जाती है, जोरो सिर को पानी में फ पलीब्धी है और यहां आकर उसे अपने बचपन की यादे ताजा हो जाती है, अपनी दक्तक मा बेल मेरे और अपनी दक्तक बहन के साथ, नामी को हमेशा मांचितरों और नेविगेशन से प्यार था, लेकिन एक दिन वे किताबे खरीदने में असमर्थ थे, नामी ने एक चुरा लिया, जब बेल मेरे ने उसे पकड़ लिया, तो उसने उसे इसके लिए डाटा, और नामी ने रोते हुए कहा कि उसे इससे नफरत है, गरीब और वह बेल मेरे उसकी असलिमा नहीं थी, जिसके कारण उसे तमाचा पड़ा, माफी मांगने के लिए बेल मेरे ने उस उसे वह कहानी सुनाई की कैसे वह एक नौसैनिक हुआ करती थी और उसके बाद समुदरी डाकूओं के एक दल के साथ भीशन लड़ाई के दौरान उसे दो डरी हुई लड़किया मिली। उस दिन उसे पता चला कि सही काम घर पर रहकर उनका पालन पोशन करना है। तब बेलम और उसका दल गाव पर छापा मारने आए। उन्होंने अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को नश्ट कर दिया और शेरिफ को चोट पहुँचाई। वर्तमान में वापस नामी अरलोंग को नक्षा देता है, जो उसे मासिक श्रधांजली इकठा करने के लिए गाव जल्द ही लफी का समूह भी कोनोमी द्वीब पर पहुँच जाता है और उसे पता चलता है कि अरलोंग ने पूरी जगह को नश्ट कर दिया है। वे देखते हैं कि कैसे नामी श्रधांजली लेने के लिए आता है, आलांकी ग्रामेनों के पास नहीं है। बुगतान करने के परियाप एक मात्र व्यक्ती जो उसके खिलाफ खड़ा है, वह उसकी बहन नोजिको है जो जाने से पहले जमीन पर थूपती है। पैसे लेने के बाद नामी ने लफी और अन्य लोगों को नोटिस किया और उन्हें बाहर निकलने के लिए कहा क्योंकि उसे उनकी मदद की ज चली गई तो लफी ने घोशना की कि वहा हार नहीं मान रहा है और जवाब मांगने के लिए नोजिको को खोजने जाता है। नोजिको एक हथियार के साथ समोव से मिलता है लेकिन सैंजी उसके लिए खाना बनाने की पेशकश करके उसे शांत कर देता है। घोजन से प्रभा लड़किया तुरंट अपनी मां का बचाफ करने के लिए बाहर आई और फिर बेले मेरे ने अरलोंग से कहा कि यह पैसा लड़कियों की श्रधांजली के रूप में गिना जाएगा. चुंकि वह अपने लिए भुगतान नहीं कर सकती थी, अरलोंग ने उसे मार डाला. इस कहानी को सुनने के बाद लफी को और भी यकीन हो गया कि नामी बुरा नहीं हो सकता और ऐसा कुछ है. जारी है. इस बीच नामी अरलोंग लौट आता है, जो एक पार्टी कर रहा है. वह नामी यह सब सुन लेती है और नेजुमी के पैसे लेकर चले जाने के बाद वह अरलोंग से कहती है कि वह आखिरकार है. अपना सौदा समाप्त करने के लिए परियाप्त नकदी मिल गई और अरलोंग ने स्विकार कर लिया. आला कि नामी के पैसे वापस लेने के लिए जान के बाद अरलोंग नेजुमी को उसके पीछे भेजता है। फिर नामी अपनी मा की कवर पर वर्षों से चुराई गई सभी चीजों से भरा एक संदूख खोदने जाती है। नोजे को उसे ढूंडता है और अपनी मा का अपमान करने के लिए उसे बुलाता है। इसलिए नामी अंत्य कबूल कर लेता है। सच अपनी मा की मृत्यू के बाद नामी अरलोंग से मिलने गए और उन्होंने एक सौदा किया। अरलोंग करेंगे। गाउं को वापस उसे एक सौ मिलियन में बेच दिया और बदले में नामी उसका मानचितरकार बन गया। नोजे को अंत्य पत्ती है। चुंकि नेजुमी को ठीक ठीक पता है कि उसके पास कितना पैसा है। नामी को एहसास हुआ कि अरलोंग ने उसे भीजा है। उसे गाउं को आजाद करने से रोकें। वह वापस भागने लगती है। लेकिन वह गिर जाती है और तूट जाती है। जिसके दौरा देने के बाद वह और अन्य लोग वादा करते हैं कि मदद इस बीच अरलॉंग अपने समुदरी लुटेरों को भाशन देता है और उन्ही गाव को नश्ट करने के लिए प्रोचसाहित करता है जिससे जल्द ही गाव में आग लग जाती है जब तक समुख वहां पहुँचता ह तब तक कुछ भी नहीं बचा होता है लेकिन नोजी को उन सभी ग्रामीनों के पास आता है जिन्होंने सच्चाई जान ली है और लड़ना भी चाहते हैं हाला कि लफी ने उनसे सब कुछ उन पर छोड़ने के लिए कहा समुदरी जहास पर नेजुमी गारप से मिलता है और उसे लफी का स्थान बताता है कुछ क्षन बाद लफी का दल अरलों के मुख्यालय में पहुचता है जबकि लफी और नामी नक्षा पुनरप्राप्त करने के लिए अंदर घुसते हैं बाकी लोग गुर्गों से लड़ना शुरू कर देते हैं उसोप चू के खिलाफ गई और उसे हरा दिया इस बीच जोरो और सैंट जी आमशेतर में अन्य गुर्गों के खिलाफ लड़ते हैं और बुग्गी का सिर छोड़ देते हैं ताकि वह उनकी मदद कर सके आलाकी जैसे ही उसे अपना शरीर वापस मिलता है बुग्गी भाग जाता है उसी समय कुरू अपना ब्लेड मारता है लफी ने तुरंत इसे तोड़ दिया और नामी को बाहर निकलने के लिए कहा ताकि वह अरलोंग से लड़ना शुरू कर सके लफी उसके मुह पर मुक्का मारने में काम्याब हो जाता है लेकिन अरलोंग के दान तुरंत फिर से बढ़ जाते हैं प्रियाप्त मजबूत नहीं हैं। इसलिए वह इसके बजाएं इमारत को नश्ट करना शुरू करने का फैसला करता है। प्रियन द्वारा पार्टी में अचानक बाधा डाली जाती है और गारप उन्हें लफी के समुग को गिरफतार करने का आदेश देता है। अचानक गारप ने लफी को छोड़ दिया और अपने आदमियों को अरलों को गिरफतार करने के लिए कहने से पहले हनसा भी। इसके बजाय पुरुष यह पता चला है कि गारप यह सुनिश्चित करने के लिए लफी का परीक्षन कर रहा है कि वह तयार है इसलिए अब वह यह जान कर जा सकता है कि उसका पोता सुरक्षित है। इसी सुबह नामी अपनी मा की कबर और अपनी बहन को अलविदा कहती है और यह पता चलता है कि नोजिकों ने उसे पुराने टैटू को ढखने के लिए एक नया टैटू दिया था। और दूर चले जाते हैं। इस तरह के और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन चालू करें और चैनल की मदद के लिए एक लाइक छोड़े। देखने के लिए धन्यवाद।